A B और C partners हैं इन द फर्म और जो प्रॉफिट शेयर करते हैं आपस में in the ratio three is to two is to one. उन्होंने D को पार्टनर बनाया वन एट शेयर के लिए और D जो है वो बता रहा है कि उसे अपना शेयर कैसे चाहिए। उसने बताया कि वो वन सिक्सटीन शेयर तो बी से लेगा और वन सिक्सटीन शेयर वो सी से लेगा। इसका मतलब वो ए से कुछ नहीं मांग रहा है, ठीक है। उसने one by sixteen share B से लिया है, वन बाई सिक्सटीन शेयर ही सी से लिया है। अगर आप वन बाई सिक्सटीन और वन बाई सिक्सटीन ऐड करेंगे तो वो D के शेयर के बराबर आएगा, यानी कि D ने एग्जैक्टली बता रखा है कि उसे बी से कितना चाहिए एग्जैक्टली और सी से कितना चाहिए एग्जैक्टली। आपसे कहा गया कि बताइए partners का नया profit sharing ratio क्या होगा, यानी A, B, C और D का नया profit sharing ratio क्या होगा। ठीक है बच्चों, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको बता रखा है कि B कितना सेक्रीफाइस कर रहा है और D और C कितना सेक्रीफाइस कर रहा है। जितना D B से लेगा वो B का सेक्रीफाइस है, जितना D C से लेगा वो C का सेक्रीफाइस है। ठीक है बच्चों, इसका मतलब बच्चों B का सेक्रीफाइस वन बाई सिक्सटीन, C का सेक्रीफाइस वन बाई सिक्सटीन। अगर आपसे कोई कहे सेक्रीफाइसिंग रेशियो बताओ B और C का, तो वो आ जाएगा one is to one. Clear बच्चों? और अंडरस्टूड है कि A कुछ भी सेक्रीफाइस नहीं कर रहा क्योंकि D सिर्फ B और C से ही अपना शेयर ले रहा है। ठीक है बच्चों, अब नया शेयर कैसे निकालते हैं? नया शेयर निकालने के लिए मैंने आपको बताया था फॉर्मूला बच्चों पहले भी, अब दोबारा बता देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। नया शेयर निकालने के लिए old share of a partner में से sacrifice of a partner minus करा जाता है, जिससे उसका नया शेयर आ जाता है। ठीक है बच्चों, तो नया शेयर होता है ओल्ड शेयर माइनस सेक्रीफाइस। अगर कोई कहता है old ratio minus sacrificing ratio, तो ये फॉर्मूला गलत है बच्चों, आपको लिखना है old share minus sacrifice is equal to new share. ठीक है बच्चों, तो इस फॉर्मूले को ध्यान रखिएगा, new share is equal to old share minus sacrifice. आइए अब A, B, C और D इन सब के न्यू शेयर निकालते हैं। A का नया शेयर आएगा three by six minus zero is equal to three by six, क्योंकि A का सेक्रीफाइस ज़ीरो है, A का old share three by six था, तो A का नया शेयर भी थ्री बाई सिक्स हो जाएगा। ठीक है बच्चों, B का नया शेयर आएगा two by six minus one by sixteen, इसे आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा twenty six by ninety six. ठीक है बच्चों, और छोटा भी हम कर सकते हैं, थर्टीन बाई फोर्टी एट भी हम लिख सकते हैं चाहे तो। ठीक है बच्चों, क्लियर हुई बात बच्चों। अब आते हैं सी के नए शेयर पे। सी का नया शेयर हो जाएगा बच्चों one by six minus one by sixteen, यानी कि टेन बाई नाइन्टी सिक्स। और D का नया शेयर तो हमें पता है वन बाई एट, D का नया शेयर है वन बाई एट, जिसे हम लिख सकते हैं ट्वेल्व बाई नाइन्टी सिक्स। तो बी का नए शेयर का डिनोमिनेटर नाइन्टी सिक्स है, सी के नए शेयर का डिनोमिनेटर नाइन्टी सिक्स है, डी के नए शेयर का डिनोमिनेटर नाइन्टी सिक्स हमने बना दिया। बट ए का नया शेयर अभी जो है उसका डिनोमिनेटर सिक्स है, तो सिक्स को नाइन्टी सिक्स बनाने के लिए मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिक्सटीन से, तो सिक्सटीन इंटू सिक्स हो गया नाइन्टी सिक्स और थ्री इंटू सिक्सटीन हो गया बच्चों आपका फोर्टी एट। तो ए के नए शेयर को हम लिख सकते हैं forty eight by ninety six. ठीक है बच्चों, तो ए का नया शेयर आ गया forty eight by ninety six, B का नया शेयर है twenty six by ninety six, C का नया शेयर है टेन बाई नाइन्टी सिक्स, D का नया शेयर है ट्वेल्व बाई नाइन्टी सिक्स। तो इस तरह से नया रेशियो हो गया forty eight is to twenty six is to ten is to twelve. अब ये जो नया रेशियो है बच्चों फोर्टी एट, ट्वेंटी सिक्स, टेन और ट्वेल्व, ये सब जो है टू से कट सकते हैं। तो इनको और लोएस्ट हमें कन्वर्ट करेंगे तो ये बन जाएगा twenty four is to thirteen is to five is to six. तो बच्चों फाइनली नया रेशियो हो गया partners का twenty four is to thirteen is to five is to six. Clear बच्चों? Bharti और Astha पार्टनर हैं जो प्रॉफिट और लॉस शेयर क्या करते हैं आपस में in the ratio three is to two. उन्होंने Dinkar को पार्टनर बनाया वन फिफ्थ शेयर के लिए। ठीक है बच्चों, और Dinkar कह रहा है कि उसे अपना शेयर जो है वो Bharti और Astha दोनों से इक्वली चाहिए। ठीक है बच्चों, यानी उसका जो शेयर है वन फिफ्थ वो उसको जो है इक्वली एक्वायर करना चाहता है Bharti और Astha से। आपसे कहा गया नया profit sharing ratio बताइए Bharti, Astha और Dinkar का। ठीक है बच्चों, Dinkar को कितना शेयर चाहिए? वन फिफ्थ शेयर चाहिए। Dinkar को अपना शेयर कैसे चाहिए? Bharti और Astha से इक्वली चाहिए, यानी वन फिफ्थ का आधा वो Bharti से लेगा, वन फिफ्थ का आधा वो जो है Astha से लेगा। ठीक है बच्चों, तो वन फिफ्थ का आधा होता है वन बाय टेन। ठीक है, जब भी किसी फ्रैक्शन का हाफ करना हो तो डिनोमिनेटर को डबल कर दीजिए बच्चों। ठीक है, या तो न्यूमरेटर को हाफ कर दीजिए या डिनोमिनेटर को डबल कर दीजिए, बात एक ही होती है। तो इसका मतलब Bharti का सेक्रीफाइस कितना हो गया वन बाय टेन, Astha का सेक्रीफाइस भी कितना हो गया वन बाय टेन। ठीक है बच्चों, और जब इनके सेक्रीफाइस आ जाएंगे Bharti और Astha के, तो नया शेयर निकालने के लिए इनके ओल्ड शेयर में से इनके सेक्रीफाइस को माइनस कर दीजिएगा, इनका नया शेयर आ जाएगा और सबके नए शेयर को कंपेयर करके हम नया रेशियो भी निकाल लेंगे। क्लियर बच्चों? तो आइए अब इसका सॉल्यूशन देख भी लेते हैं। तो बच्चों Bharti का सेक्रीफाइस हुआ half of one fifth, half of Dinkar का शेयर। ठीक है बच्चों, यानी वन बाय टेन, उतना ही सेक्रीफाइस हो जाएगा Astha का। तो बच्चों Astha का सेक्रीफाइस भी हुआ half of one by five, that is one by ten. ठीक है, Dinkar के शेयर का हाफ ऑफ दोनों ने दिया तो दोनों का सेक्रीफाइस आ गया one by ten, one by ten. Sacrificing ratio तो अंडरस्टूड है, इक्वली आ गया वन बाय टेन और वन बाय टेन करके इनको कंपेयर करके।
और नया शेयर जिसका फॉर्मूला होता है ओल्ड शेयर माइनस सेक्रीफाइस, वो हम Bharti और Astha का निकाल लेंगे। हमें इन दोनों के ओल्ड शेयर पता है, उनके ओल्ड शेयर में से उनके सेक्रीफाइस को माइनस करेंगे, इनसे इनका नया शेयर आ जाएगा। और जो नया पार्टनर Dinkar, उसका शेयर तो हमें पहले से ही पता है। तो सबके नए शेयर को कंपेयर करके हम नया रेशियो निकाल लेंगे। तो बच्चों Bharti का नया शेयर तीन बाय पाँच माइनस एक बाय दस सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा पाँच बाय दस। Astha का नया शेयर दो बाय पाँच माइनस एक बाय दस, वो आ जाएगा तीन बाय दस। Dinkar का नया शेयर है एक बाय पाँच, जिसे लिखा जा सकता है दो बाय दस, ताकि सबके डिनोमिनेटर्स इक्वल हो जाएं। टेन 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 के हो गए। और अब आप नया रेशियो बड़े आराम से बता सकते हैं five is to three is to two. तो इनका नया रेशियो आ गया बच्चों five is to three is to two, और इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है बच्चों।